हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश शिक्षा चयन आयोग नियमावली 2023। ये आपकी नियमावली बनके तैयार हो गई है, सिर्फ नियमावली बनी है, याद रखिएगा। यहाँ पे अभी तक जो एक सचिव होंगे, सचिव और 12 सदस्य, इनका भी चयन नहीं किया गया है। आपको यूट्यूब पे हर जगह बताया गया होगा कि नियमावली तैयार है और शिक्षक भर्ती आने वाली है। तो अभी शिक्षक भर्ती आने में लगभग छः महीने से ज़्यादा टाइम लगेगा, याद रखिएगा, अगर सरकार एक्टिव हुई तो। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये नियमावली कल की डेट में यानी 13 दिसंबर 2023 को जारी की गई है। इस अधिसूचना के अंतर्गत पीआरटी में टीजीटी, पीजीटी या जितनी भी शिक्षक भर्ती होंगी उसके साथ साथ आपके पॉलिटेक्निक कॉलेज हो या आईटीआई कॉलेज में जो भी टीचर होंगे उसके साथ जो एलटी ग्रेड, मतलब जितनी भी शिक्षक भर्ती हैं लगभग इसी शिक्षा चयन आयोग के थ्रू होने वाली हैं। ठीक है, इसमें क्या प्रोसेस रहने वाला है और क्या क्या चीज़ें रहेंगी वो सभी इंफॉर्मेशन इसी अधिसूचना में दिया गया है। ठीक है, और एस टी एस सी में किस तरीके से प्रोसेस रहेंगे, क्या छूट दी जाएगी, कितने डेट ऑफ बर्थ क्या रहेगी, आ, मतलब इस एज लिमिट की बात करने चाह रहा हूँ मैं यहाँ पे कि एज लिमिट आपकी क्या रहेगी, इन सारी चीज़ों के बारे में इसमें इंफॉर्मेशन दी गई है। तो यहाँ पे आप डिटेल में देख सकते हैं, नियमावली नियमावली उत्तर प्रदेश शिक्षा चयन आयोग नियमावली 2023 कही जाएगी, यह गजट में प्रकाशित किए जाने दिनांक से प्रवृत्त होगी। तो ये सारी चीज़ें दी गई हैं। एक चीज़ और बता दूं, नियमावली का मतलब ऐसा नहीं है कि इसमें अलग से कुछ चीज़ें होंगी। जो पहले जैसे शिक्षक जो जैसे शिक्षक भर्ती पहले होती थी जिस रूल के अकॉर्डिंग, वही सारे रूल लगभग होंगे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे लगभग 76 पेज का आपका पूरा दिया गया है यहाँ पे। ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे आप तो सारी चीज़ें पूरा डिटेल में दी गई हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ें फिर मतलब किस तरीके से किनको रखना है, किसको नहीं रखना है, कितनी एज रहनी चाहिए, सेना मतलब कि जो एक्स सर्विसमैन है उनको किस तरीके से छूट दी जाएगी, क्या चीज़ें हैं, तो सब चीज़ें यहाँ पे पूरा डिटेल में दी गई हैं। बहुत ही बड़ा ये पूरा अधिसूचना है। ठीक है, और ये सारी चीज़ें दी गई है कि किस तरीके से क्या क्या लोगों के अंदर क्वालिटी किस तरीके से रखेंगे वो, वह भारत का नागरिक न हो <coughs> या उसने मतलब भारत का नागरिक होगा नहीं होगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। मतलब क्या क्या चीज़ें किस तरीके से वो पार्टिसिपेट करने के लिए चांस देंगे। ठीक है, तो ये थी इन्फॉर्मेशन पूरी। इसमें कितने आ, मतलब कितने सब्जेक्ट का पेपर होगा शिक्षक भर्ती में, आ, किसमें इंटरव्यू होगा नहीं होगा, ये सारी चीज़ें आपकी इसमें डिटेल में दी गई हैं। ठीक है, तो और यहाँ पे देख सकते हैं कि आयोग किस तरीके से वर्क कर रहा है, ये पूरा मतलब बहुत डिटेल में है। इसके मेन मेन पॉइंट को वन बाय वन वीडियो के थ्रू मैं डिस्कस करूंगा। अभी मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि ये आपका सिर्फ आ, मतलब ये शिक्षा चयन आयोग का पूरा मतलब एक डाटा तैयार कर लिया गया है, किस तरीके से क्या चीज़ें कराई जाएंगी, प्रारूप आपका रेडी हो गया है। लेकिन अभी शिक्षा चयन आयोग का लगभग 80% काम हो गया, 85%। अभी जो उसके सचिव और जहाँ से काम स्टार्ट होगा वो सारी चीज़ें कुछ भी नहीं हुई हैं। अभी ये होते होते लगभग फरवरी का टाइम लग जाएगा मुझे तक जहाँ तक लगता है, ठीक है। उसके बाद ही और आगे के काम प्रोसेस में चलेंगे, ठीक। तो ये थी आपकी पूरी इन्फॉर्मेशन। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरे 76 पेज का है। और एक चीज़ मैं इसमें बता दूं, आ, कुछ लोगों का कहना है कि इसमें जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती होगी उसमें अब एकेडमिक हट जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आ, क्योंकि इस अधिसूचना में यानी कि ये जो आ, आपका नया शिक्षक चयन आयोग बना है, इसने अपने पॉइंट नंबर 27 में देखिएगा, वहाँ पे दिया गया है, पेज नंबर 27 में जाएंगे तो उसमें दिया गया कि जो भर्तियां होंगी वो सारे पुराने प्रोसेस के थ्रू ही होंगी, जो पहले के प्रोसेस बने हुए हैं। देख सकते हैं यहाँ पे ये बोला गया कि अध्यापकों की विभिन्न श्रेणियों में भर्ती के स्रोत वही होंगे जो संबंधित अधिनियमों, सेवा नियमावली या विश्वविद्यालय परिनियमावली में वर्णित हैं, ठीक है। तो पहले से जो प्रोसेस चल रहा है लगभग वही रहने वाला है, या बाद में कुछ बदलाव कर भी देते हैं तो ये तो अभी से डिसाइड नहीं कर सकता कोई, ठीक है। ये बाद में ही डिसाइड होगा कि एकेडमिक जुड़ेगा या नहीं जुड़ेगा। तो यहाँ पे बोला गया है, वैसे देखा भर्ती के स्रोत में दिया गया है कि जो चीज़ें पहले से यानी अधिनियम में यानी कि नियमावली जो पहले से बनी हुई है उसी के अकॉर्डिंग ही होगा, हम नए तरीके से अपना आ, कुछ नहीं करेंगे। और थोड़ा बहुत चेंजेस हो भी सकते हैं तो बहुत ही, तो ये बातें हम पहले से नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन है। लोग आ, मतलब अभी से न्यूज़ बना दे रहे हैं कि आ, उसमें आपके एकेडमिक मार्क्स ऐड नहीं होंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है अभी, ये तो आगे चल के ही पता चलेगा, ठीक है। तो और भी इन्फॉर्मेशन आप देखनी है तो ये आप टेलीग्राम पे भी आ, मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये थी पूरी इन्फॉर्मेशन। ये साइट जो है इसकी आप देख सकते हैं, तो ये है यूपी करके एक साइट है अधिसूच, इसमें मैं आपको बता दूं इस साइट का नाम मैं एक बार आपको डिस्कस कर दे रहा हूँ। यहाँ पे लिखा भी है, आप यहाँ पे जब जाएंगे तो ये है आपका शासनादेश dot U P dot G O V dot in पे जा कर के ये आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थी इन्फॉर्मेशन, लगभग मेन पॉइंट मैंने बता दिया है कि अभी कितना इसका बस एक फॉर्मेट तैयार किया गया है, अभी ये वर्किंग में नहीं है, याद रखिएगा। सब फालतू की चीज़ें बता रहे हैं कि ये आ, मतलब शिक्षक भर्ती आ रही है या यूपी टेट का नोटिफिकेशन आने वाला है तुरंत, तो अभी ये सिर्फ अधिसूचना, अभी तो इसका जो सचिव और सदस्य हैं पहले तो उनकी तैयारी की जाए ना, उनको अपॉइंटमेंट किया जाए, मतलब उनको पदभार ग्रहण करने के लिए बोला जाए, फिर जाके आपका, अभी तो डिसाइड भी नहीं हुआ है कि किसको रखा जाएगा।
ये अभी डिसाइड करते करते ही आपका फरवरी मार्च आ जाएगा। अभी यूपी टेट और शिक्षक भर्ती की बात तो बहुत दूर है अभी। अब अब ये तो गवर्नमेंट पे डिपेंड करता है कि चुनाव से पहले क्या करते हैं। अगर दबाव बनता है तो शिक्षक भर्ती देंगे और नहीं बनेगा तो पाँच साल से जैसे चल रहा है वैसे ही चलेगा। ये तो डिपेंड मतलब गवर्नमेंट पे ही करता है और प्लस अभ्यर्थियों पे करता है। तो ये थी इन्फॉर्मेशन। वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.